Good evening everybody, a very good evening to all of you बच्चों। So I am back on the Kreatryx YouTube channel with the Raftaar series for GATE and ESE 2022 lecture number 14, जिसके अंदर मैं बात करने वाला हूं आपसे बेटा अबाउट Medium Transmission Line। तो देखो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस किया था Short Transmission Line के बारे में, और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Medium Transmission Line के बारे में। तो देखेंगे इसके क्या मॉडल्स होते हैं, क्या पैरामीटर्स होते हैं और कैसे क्वेश्चन इस पे फ्रेम किए जा सकते हैं। तो बेटा इससे पहले हम स्टार्ट करें, जल्दी से एक बार दबा के लाइक ठोक दो, ज्यादा से ज्यादा बच्चों के साथ शेयर कर दो, सबको बता दो कि अंकित सर लाइव आ चुके हैं ताकि सभी बच्चे मेरे साथ लाइव अटेंड कर पाएं। Let me start by introducing myself. My name is Ankit Goyal. I got All India Rank 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded gold medal by President of India himself in the year 2013 when I graduated from IIT. Till date, I have trained over 2 lakh students for GATE and ESE, and I am currently working as a director at Unacademy for GATE department. अब मेरे बारे में ये सारी बातें मेरे सभी बच्चे जानते हैं, लेकिन बच्चों मैं कहता हूं सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है जिस तरह का काम हमारी टीम करे, जिस तरह का कंटेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जा रहा है, that is the best kind of content and that is the most hard working team ever. तो आपको इस चैनल पे मिलेगी इलेक्ट्रिकल और ECE से जुड़ी सबसे बेहतरीन टीम, जो कि आपके लिए सबसे ज्यादा मेहनत करेगी और आपकी सफलता के लिए जान लगा देगी। लेकिन ये ध्यान रखना बेटा, हमारी जो एफर्ट्स है, हमारी जो मेहनत है, वो सिर्फ यूट्यूब तक नहीं है। अगर आपको हमारे साथ तरीके से जुड़ना है, तरीके से मेहनत करनी है, तो यूट्यूब के साथ साथ अपने फोन में Unacademy ऐप भी रखिए, क्योंकि वहां भी हम बहुत सारे फ्री इनिशिएटिव आप लोगों के लिए लेके आते हैं। कैसे फ्री इनिशिएटिव? जैसे फ्री क्लासेस, फ्री टेस्ट, ये सारी चीजें मिलती हैं और इनको आप अनलॉक कर सकते हो simply using the code Ankit ESE। और देखो अगर मेरी स्पेशल क्लासेस देखनी है ना तो इस लिंक पे जाना बेटा, मेरी सभी स्पेशल क्लास आपको मिल जाएंगी आगे पीछे की। और यहां पे आप चेक करना ना अपकमिंग को, अपकमिंग में आप देखोगे कि डेली सवा सात बजे शाम को immediately after this YouTube class I am taking a special class. तो मेरे साथ स्पेशल क्लास अटेंड करो इस टाइम पे, और स्पेशल क्लास अटेंड करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेंगे बेटा पावर सिस्टम के बेहतरीन क्वेश्चंस। और पावर सिस्टम के वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के बाद आपकी पावर सिस्टम की problem solving ability next level जाने वाली है और आपको पावर सिस्टम से जुड़ा हर क्वेश्चन आसान लगने वाला है, दैट इज अ गारंटी। चलो तो आज के टॉपिक पे चलते हैं बेटा, Medium Transmission Lines। ठीक है, Medium Transmission Lines की हम बात करेंगे। तो Medium Transmission Line क्या होती है बेटा? तो पहले तो अगर मैं बात करूं, इसकी जो लेंथ होती है वो 80 किलोमीटर से 200 किलोमीटर होती है फॉर 50 हर्ट्ज। लेकिन जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि जजमेंट एल के बेसिस पे कभी नहीं करनी है। किसके बेसिस पे करनी है? एल इंटू एफ के बेसिस पे। तो हम कहते हैं इसके अंदर एल इंटू एफ होगा 4000 से लेके 10000 तक, ठीक है, 4000 से 10000 तक एल एफ होगा, then it will be a medium transmission line. आपने कोई अगर याद हो यार, पिछले वीडियो के अंदर मैंने आपको एक क्वेश्चन भी ऐसा कराया था जहां पे मैंने बोला था 500 हर्ट्ज को अगर देखें तो ये लाइन कैसे बिहेव करेगी। वहां पे आया था आपके पास जो एक शॉर्ट लाइन थी वो लॉन्ग लाइन बन गई थी। जो लाइन पावर, अ, फ्रीक्वेंसी पे 50 हर्ट्ज पे शॉर्ट होती वो 500 हर्ट्ज पे लॉन्ग हो गई थी। तो ये कंसेप्ट अगर आपको समझना है तो ऑब्वियसली बेटा आपको एल इंटू एफ का क्राइटेरिया समझ आना चाहिए rather than just the length. तो याद रखना। अब इसके अंदर क्या करते हैं ना बेटा, इसके अंदर we ignore leakage current. Leakage current actually transmission line के मॉडल में कैसे दिखाते हैं? बाय अ शंट कंडक्टेंस, तो उसको इग्नोर कर दिया जाता है and we consider, consider line charging current. और लाइन चार्जिंग करंट को कंसीडर करने का मतलब है कि शंट कैपेसिटेंस को हम कंसीडर करके चलते हैं, शंट कंडक्टेंस को हम इग्नोर करते हैं और बेटा शंट कैपेसिटेंस को कंसीडर करके चलते हैं। That is what happens in a medium transmission line. तो अगर आप यहां पे देखो बेटा, सीरीज का रेजिस्टेंस है, रिएक्टेंस है और शंट का कैपेसिटेंस भी है। सीरीज का ये जो रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस है मिल करके कहलाता है impedance. This is called as impedance. और इसको ना हम लंप कर लेते हैं बेटा। लंप का क्या मतलब है? पूरी transmission line के लिए एक सिंगल वैल्यू दे देते हैं और ये आ जाता है आपका कैपेसिटेंस जो शंट में लगा है, that is admittance. इसकी वैल्यू होती है जे ओमेगा सी। इसको भी लंप कर लेते हैं। अब एक्चुअली जब ये Medium Transmission Line का सर्किट बनाने जाते हैं ना, तो हमारे पास सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है कि ये जो शंट वाली ब्रांच है इसको प्लेस कहां करें। क्या इसको हम सेंडिंग एंड पे प्लेस कर दें, या फिर हम इसको रिसीविंग एंड पे प्लेस कर दें, या फिर इसको सेंडिंग और रिसीविंग के बीच में प्लेस करें, या फिर दोनों पे ही प्लेस करें। तो अलग-अलग एजम्पशंस पे बेटा अलग-अलग मॉडलिंग होती है। क्या है ना, ये जो आर है, एल है और ये जो सी है, ये पूरी लाइन में डिवाइडेड है। अब इसको लंप तो हम कर रहे हैं ताकि हम सर्किट का एनालिसिस आसानी से कर पाए। इसको लंप बेटा हम लोग कर रहे हैं, लेकिन लंप करने के बाद कहां जोड़ोगे, that is totally in your control. तो इसीलिए हम क्या करते हैं ना, सी की पोजीशन को अलग-अलग पॉइंट पे रख सकते हैं।
तो बेटा यहाँ पे सबसे ज्यादा जो पॉपुलर मॉडल होते हैं ना वो दो होते हैं, nominal T, nominal pi. Actually इसके अलावा दो मॉडल और होते हैं which are sending end C model और receiving end C model, receiving end C model, ठीक है। बट ये दोनों ही मॉडल काफी इनएक्यूरेट होते हैं, सेंडिंग एंड और रिसीविंग एंड, इसीलिए इन मॉडल्स को हम ज्यादा कंसीडर नहीं करते हैं, ज्यादा पढ़ते नहीं है, क्योंकि ये दोनों काफी इनएक्यूरेट होते हैं और प्रैक्टिकली इसका यूज नहीं किया जाता। अब अगर टी मॉडल की बात करें तो टी मॉडल में हम लोग क्या करते हैं बेटा, यहाँ पे हम Z by two में डिवाइड कर देते हैं इंपिडेंस को, Z by two और Z by two दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं और बीच में लगा देते हैं शंट का एडमिटेंस दैट इज Y। तो Z by two, Y and then again Z by two. तो इस टाइप से जब इंपिडेंस को दो भाग में बांट दिया जाता है then it is called as the T model. इसके बाद देखो यहाँ पे, यहाँ पे पाई मॉडल में क्या होता है, बीच में एक Z होता है और लेफ्ट और राइट में आता है y by two. तो यहाँ पे हमने किसको डिवाइड किया, y को डिवाइड किया, और T मॉडल में किसको डिवाइड किया, दो पार्ट्स में Z को। अच्छा, एक बेसिक सी बात बेटा याद रखिएगा, प्रैक्टिकली जो transmission line होती है ना वो सिमेट्रिकल और रेसिप्रोकल दोनों होती हैं। तो ये जो R और X है ना, इनको कभी जुदा नहीं करते, ये दोनों transmission line के अंदर सीरीज में ही होते हैं। ऐसा मत कहना सर एक R ले लिया एक X ले लिया और बीच में C लगा दिया, क्योंकि वो सर्किट सिमेट्रिक नहीं होगा। तो R और X को हमेशा एक साथ रखेंगे, क्योंकि जब प्रैक्टिकली transmission line सिमेट्रिक और रेसिप्रोकल है तो हमें जो उसका सर्किट बनाना है ना अपनी कॉपी पे, वो सर्किट भी ऐसे बनाना है जो transmission line की इस प्रॉपर्टी को जस्टिफाई करे, इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करे, यानी वो सर्किट भी कैसा हो, symmetric as well as reciprocal. बात को समझेंगे बेटा यहाँ पे। तो देखो सबसे पहले पाई मॉडल पे आ जाते हैं बेटा। तो पाई मॉडल के अंदर क्या होता है, देखो जैसा मैंने आपको बताया, दोनों तरफ आप लेते हो y by two, y by two, ठीक है। अब बीच में आता है z, तो इसके पैरामीटर कैसे बनते हैं देखो, 1 plus y z by two, ये A B C D parameters की मैं बात कर रहा हूं, z y 1 plus y z by four, 1 plus y z by two, ठीक है, 1 plus y z by two. अब यहाँ पे अगर आप देखोगे ना बेटा तो ए और डी बराबर है, that is it is symmetrical और यहां पे अगर आप निकालोगे ना A D minus B C, ये 1 आने वाला है, तो this model is also reciprocal. तो मेरे बच्चों ये मॉडल सिमेट्रिकल और रेसिप्रोकल है, इसीलिए इतना पॉपुलर है, क्योंकि यही एक्चुअली transmission line भी होती है। फिर दूसरी चीज क्या होती है ना, पाई मॉडल जो है एक्चुअली टी मॉडल से भी ज्यादा पॉपुलर है। ऐसा क्यों? क्योंकि पाई मॉडल में दो ही नोड होती हैं, एक सेंडिंग एंड और एक रिसीविंग एंड, जबकि टी मॉडल में बीच के अंदर आपने एक तीसरी नोड डाली है, that is the node containing Y. तो वहां पे नंबर ऑफ नोड बढ़ने से नंबर ऑफ नोडल इक्वेशन बढ़ जाती हैं, और नंबर ऑफ नोडल इक्वेशन बढ़ने से आपकी कॉम्प्लेक्सिटी इंक्रीज कर जाती है। इसीलिए हम क्या कहते हैं कि pi model is more frequently use than the T model. ठीक है, अब आप लोगों के क्वेश्चन, हाँ, please tell me all PDF link, I am trying from 2 hours. बेटा अब कोई पीडीएफ ना तो प्रोवाइड की जाती है, ना ही पीडीएफ का कोई एक सिंगल लिंक है। Is your crash course more than enough for state AE exam like Transco Discom? बेटा देखो, स्टेट एई एग्जाम के लिए you need to also practice questions that are based on the state AE exam. ठीक है, आ, जो कि, अ, अगर मैं बात करूं, जैसे अगर आप मेरी स्पेशल क्लासेस देखोगे ना, तो स्पेशल क्लासेस में मैंने स्टेट एई एग्जाम्स के लिए अलग से क्वेश्चन करा रखे हैं। तो उन क्वेश्चंस को अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको आइडिया लगेगा कैसे फास्ट वे में चीजों को सॉल्व करनी है। ठीक है, नेक्स्ट एएमए सेशन कब होगा बेटा? जल्दी ही होगा, अभी कुछ दिन तक तो मेरे को यहाँ पे ना स्पेशल लेनी है यूट्यूब के तुरंत बाद। आफ्टर that हम लोग क्या करेंगे, वापस से एएमए पे आ जाएंगे। Sir any update about champs programme? बेटा अभी तक तो कोई अपडेट नहीं है। पीएलसी स्काडा में भी नेक्स्ट ईयर ट्राई आउट कर सकते हैं, अभी तो फिलहाल में नहीं। ठीक है, रिवीजन नहीं हो पा रही तो Unacademy ज्वाइन करो, क्रैश कोर्स से रिवाइज करो। चलो अब शुरू करें भाई आगे। अब बेटा इसके अंदर ना एक बहुत अच्छा इफेक्ट आता है, दैट इज फेरेंटी इफेक्ट। क्या होता है, ये जो transmission line का पैरामीटर ए होता है ना, ये लेस देन इक्वल टू 1 होता है। अभी देखो जो आपने पाई मॉडल के लिए निकाला, आपने निकाला A equal to 1 plus Y Z by two, ये लेस देन 1 आएगा, जिस कारण से no load receiving end voltage V S by A, ये जो है ना वी एस से बड़ी आ जाती है। अब आपको लग रहा होगा सर वन में तो कुछ ऐड हो रहा है ना, तो ये जो है वन से बड़ा होना चाहिए। नहीं बेटा, Y और Z दोनों के अंदर J है, इस कारण से ये वैल्यू नेगेटिव बनेगी और वैल्यू नेगेटिव बनेगी तो वन में से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब यहां पे बेटा क्या होगा कि ये जो no load receiving end voltage आती है सेंडिंग एंड वोल्टेज से ज्यादा आती है। This is what is called as Ferranti effect. अब क्या सर ये हमारे सर्किट के कारण है? बेटा ये इफेक्ट प्रैक्टिकली transmission line में देखा जाता है, तो अगर ये हमारा सर्किट शो कर रहा है तो वो कुछ गलत नहीं बता रहा, ऐसा एक्चुअली होता है। तो यहां पे हम कहते हैं कि Ferranti effect is due to, Ferranti effect is due to line charging current. और इसका ऑफिशियल डेफिनेशन क्या है ना बेटा, ये कहता है एट नो लोड और light load condition receiving end voltage goes above the sending end voltage and this is termed as the Ferranti effect. At no load और लाइट लोड कंडीशन क्या होता है ना, नो लोड और लाइट लोड पे ये जो लाइन चार्जिंग करंट है डोमिनेट करता है, ये ऐसे बिहेव कराता है जैसे transmission line leading power factor पे ऑपरेट कर रही है। अगर transmission line leading power factor पे ऑपरेट करेगी तो ऑब्वियसली रिसीविंग एंड का वोल्टेज सेंडिंग एंड से ज्यादा आएगा। तो ये लाइन चार्जिंग करंट जो है ना, it makes the overall current as leading power factor. ठीक है, एक एग्जांपल से मैं आपको शो करता हूं। देखो इसको ना पढ़ना सबसे इजी होता है जब हम बात करते हैं किसके बारे में। जैसे चलो पाई मॉडल ही ले लो यार, अगर आप पाई मॉडल ले लें, अब अगर बच्चों आप नो लोड कंडीशन लेके चलोगे, नो लोड पे यहां तो कोई करंट जाएगा नहीं, ये वी आर जीरो हो गया, ये हो गया आई सी टू, तो ये आई सी टू ना ऐसे जा रहा होगा क्योंकि यहां पे आएगा जीरो एम्पियर। ठीक है, अब क्या होता है ना बेटा, देखो अगर मैं रेफरेंस मान लूं no load receiving end voltage को, अगर ये है मेरा वी आर जीरो, तो इससे 90 डिग्री लीडिंग आ जाएगा ना आपका आई सी टू, ये आ जाएगा आपका IC2। अब बेटा यहां पे ना आपको रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस का ड्रॉप ऐड करना है, तब आपको मिलेगा क्या, तब आपको बेसिकली मिलेगा वीएस। तो देखो IC2 into R add किया, अब रिएक्टेंस से 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घुमा दो ऐसे। रिएक्टेंस जो है ना J के कारण 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज करेगी, तो ये IC2 into R और ये IC2 into X। अब बेटा यहां से जो फेजर आएगा ना दैट विल बी VS। अब अगर आप ध्यान से देखो मेरे बच्चों यहां पे, तो आपको क्लियरली नजर आएगा कि VR0 VS से बड़ा है, VR0 VS से बड़ा है। तो यही तो चीज हम लोग कह रहे हैं ना, फेरेंटी इफेक्ट। फेरेंटी इफेक्ट क्यों आया? ये जो लाइन चार्जिंग करंट था कैपेसिटर का, ये रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस से पास हुआ। जब ये रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस से पास हुआ तब आपको क्या मिला, वीएस, और जो वीएस मिला वो VR0 से छोटा मिला। तो ये तभी आता है बेटा जब ये line charging current series impedance को क्रॉस करता है, then you see such kind of a effect. ठीक है, अब क्या डाउट आ गया भाई? पीएलसी स्काडा के लिए कोई बुक बताओ। बेटा जब किसी टॉपिक पे बुक खोजते हो ना, सीधा अमेज़न पे जाया करो, उसका रिव्यू पढ़ा करो किताब का, मिल जाएगी, है ना। अब तुम लोग बड़े हो चुके हो, अब तुम्हें जो है ना उंगली पकड़ के चलने की जरूरत नहीं है। लाइफ में सबसे ईजी है ऑनलाइन शॉपिंग। ऑनलाइन शॉपिंग में करना क्या है, कोई भी प्रोडक्ट देखना है, नीचे उसके रिव्यूज देखने हैं, लोगों ने क्या रिव्यू दिया है, किसके लिए ये हेल्पफुल है। और नहीं तो कोई भी किताब अगर आपको मिलती है पीएलसी स्काडा पे, उसको गूगल करना, उसके रिव्यूज सर्च करना, तो लोगों ने उसके बारे में लिखा होगा, अगर अच्छा लिखा है तो किताब अच्छी होगी तो खरीद लो। ठीक है, अब अगला क्या है सर, पॉलिटेक्निक लेक्चरार के लिए कोई इनिशिएटिव लाइए प्लीज। बेटा हर एग्जाम की तैयारी तो नहीं कराई जा सकती, तो एज सच कोई अभी विजन नहीं है कि यूपीपीएससी पॉलिटेक्निक लेक्चरार के लिए हम लोग कोई कोर्स स्टार्ट करें। ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली यार हर चीज़ नहीं हो सकती, बच्चों की डिमांड काफ़ी होती है और सपोर्ट ना के बराबर होता है। अब आप ये देखो, जब आप लोगों से मैंने वोटिंग कराई, आपने बोला sir most important concept revise कराओ, मैं तो फिर भी सीक्वेंस में जा रहा हूँ, कोई भी सब्जेक्ट का टॉपिक ले रहा हूँ तो एक एक करके चीज़ें करा रहा हूँ, लेकिन फिर आप लोगों ने आना बंद कर दिया। अब आप टीचर से ऐसी एक्सपेक्टेशन क्यों रखते हो कि सर हम आए ना आए, आप तो कराते रहा करो। अभी पता है यूपीपीएससी पॉलिटेक्निक लेक्चरार की आप बात करो, मैंने अनाउंस कर दिया ना एक हफ्ते बाद स्टार्ट करूंगा करके, तो इतनी ज़्यादा भीड़ आएगी ना पहली क्लास में कि दिल खुश हो जाएगा। दूसरी, तीसरी, चौथी क्लास, ये सारी भीड़ कम होती जाएगी। और ये मत मुझे कहना नहीं सर हम आएंगे, हम आपको प्रॉमिस कर रहे हैं, क्योंकि बेटा ये मैं दो साल से सेम सेंटेंस सुन रहा हूँ, सेम इम्पैक्ट देख रहा हूँ। वादा करना आसान होता है लेकिन कंसिस्टेंसी मेंटेन करना मुश्किल होता है। जब आपको मालूम होता है ना बेटा कि ये तो पढ़ा ही रहेगा लेक्चर, तो आज नहीं तो कल देख लेंगे, देख तो हम लेंगे ही, ठीक है। और आदित्य यस, कल वाला मैराथन सेशन प्राइवेट हो जाएगा तुरंत, अगर आपको अटेंड करना है तो लाइव अटेंड करना पड़ेगा। और ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, आप अटेंडेंस पे ध्यान दोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि ऐसा क्यों करना पड़ रहा है। क्योंकि जब लेक्चर पड़े रहते हैं ना लॉन्ग टर्म के लिए तो आप लाइव आते नहीं, और मेरे पास इतने सारे टीचर्स का कॉल आता है कि सर बच्चे लाइव नहीं आ रहे हैं, एकदम डीमोटिवेटेड सा फील हो रहा है कि यूट्यूब पे क्यों पढ़ा रहे हैं। क्योंकि पता है हम लोगों के यूट्यूब आवर्स बहुत कम होते हैं, लेकिन हम लोग उससे बहुत ज़्यादा टीचिंग करते हैं। The only reason is for you guys. और वो गाइज ही अगर गायब है तो मेहनत क्यों कर रहा है टीचर। अब ये मत कहना सर दो बच्चे चार बच्चे तो आ ही रहे हैं तो उनको पढ़ा दो, वो सीरियस हैं, वो रैंक लाएँगे। बेटा मैं आपको एक सिंपल सी बात बताऊँ, अगर मेरे यूट्यूब से कोई रैंक लेकर के भी आएगा तो उस रिजल्ट को मैं कभी मार्केट नहीं करता हूँ, ठीक है। ये आपने लास्ट ईयर भी देखा होगा, यूट्यूब वाले बच्चों का इंटरव्यू जरूर हुआ, लेकिन इंटरव्यू एकदम अनबायस था। अगर उन्होंने बोला दो ही सब्जेक्ट आपके चैनल से किए हैं तो दो ही किए हैं। हमने ये कभी नहीं बोला कि उनकी रैंक हमारी वजह से है या उनके नाम हमने कहीं पब्लिश किए हो, ये बच्चा हमारे यूट्यूब का हमने चमका दिया हो पोस्टर पे, ऐसा बिल्कुल भी कुछ नहीं हुआ। तो I don't take the credit of getting ranks from free content, क्योंकि जो बच्चा फ्री कंटेंट से पढ़ रहा है ना वो ऑब्वियसली अपने दम पे पढ़ रहा है, वो चार जगह से पढ़ रहा है, रिसोर्सेज सर्च कर करके पढ़ रहा है, तो उसकी रैंक का क्रेडिट ज्यादातर उसी को जाता है, टीचर को नहीं जाता, क्योंकि उसने जगह जगह से रिसोर्सेज जोड़े हैं जो रिसोर्सेज मार्केट में फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल थे। कुछ लेक्चर हो सकता है हमारे देखा हो, कुछ किसी और टीचर के देखा हो, कुछ किसी और चैनल पे जाके पढ़ा हो, वो बच्चे की खुद की मेहनत है। लेकिन जो पेड कोर्स में बच्चा आता है तो एक्चुअली उसको सब कुछ परोस के दिया जाता है, वेल अरेंज फॉर्मेट में दिया जाता है, उसको नोट्स दिए जाते हैं, उसको क्वेश्चंस दिए जाते हैं, उसको टेस्ट सीरीज दी जाती है, उसको रिवीजन कराया जाता है, उसका सिलेबस टाइम से कंप्लीट कराया जाता है। तो वहाँ हम ये बिल्कुल कह सकते हैं कि वहाँ पे अगर कोई एवरेज बच्चा आता है और उसकी रैंक आती है तो उसकी रैंक में एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन कोर्स का हो जाता है। तो इसीलिए बेटा आप लोग अगर तगड़ी रैंक लेकर के भी आओगे या नहीं लेकर के आओगे तो उससे I don't get any benefit, I just feel good कि चलो ठीक है हम उस बच्चे की सफलता में थोड़ा सहारा लगा पाए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मुझे उसका कुछ बेनिफिट होने वाला है, बट हाँ अच्छा लगता है जब आप लोग बोलते हो कि सर आपका मशीन देखा था और मशीन के सारे क्वेश्चन बन गए, बस दैट इज ऑल, कि वो गुड फीलिंग होती है, है ना। अच्छा फील होता है, अच्छा लगता है कि चलो यार मेहनत सफल हो गई। लेकिन अब आप ये चाहो कि यार वो चार बच्चे जो सीरियस हैं उनके लिए दिन रात पढ़ाया जाए, एक के बाद एक के बाद एक बैच फ्री ऑफ कॉस्ट लॉन्च किया जाए, जितना कंटेंट पेड कोर्स में जा रहा है, जितने इनिशिएटिव पेड में जा रहे हैं उतने फ्री में भी आ जाएँ। तो बेटा यूजलेस बातें हैं ये, क्योंकि हमने क्या बोला है कि पेड कोर्स में फीस लगती है बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार, ये फीस है। फ्री कोर्स में वही फीस क्या है, वही फीस है आप लोगों की अटेंडेंस। अब आप लोग कहते हो सर फीस भी नहीं भरेंगे और हमें पढ़ाते भी जाओ, बेटा ऐसा तो एकदम इम्प्रैक्टिकल हो गया ना। यहाँ पे फीस ऐसी है जो गरीब से गरीब बच्चा भी दे सकता है, जो मैं कह रहा हूँ पुअरेस्ट ऑफ द बैकग्राउंड से बच्चा दे सकता है, बस दिल का अमीर होना चाहिए। अब अगर आपके दिल में ही बेटा प्रॉब्लम है, अगर आप दिल से ही अमीर नहीं हो तो फिर पैसे का भी क्या बात करें, है ना। तो यहाँ पे यार हमारे यूट्यूब चैनल पे पढ़ने के लिए ना पैसा नहीं लगता है।
लगता है तो सिर्फ क्या लगता है, हाजिरी लगती है। अगर बच्चे भर के आएंगे तो बहुत ही मजा आएगा, और बच्चे आएंगे ही नहीं तो क्या मजा आएगा। अब देखो, जैसे आप देखते हो कई बार इनिशिएटिव्स लिए जाते हैं कि गांव देहात में एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है, उन बच्चों को पढ़ाया जाता है। अब बेटा अगर वो बच्चे आना ही छोड़ दें, ठीक है, अगर वो बच्चे आना ही छोड़ दें तो बताओ वो इनिशिएटिव फेल हो गया ना। अगर किसी गांव में आप मिड डे मील प्रोवाइड कर रहे हो, एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हो, फिर भी जनता ना आए, वेस्ट है, रिसोर्स वेस्ट हो रहा है, सिंपल सी बात है। ऐसे ही बेटा इतने अच्छे अच्छे टीचर यूट्यूब पे आ रहे हैं, आप अटेंड नहीं कर रहे, तो मेरे लिए तो वो रिसोर्स वेस्ट है ना। उनका तो मैं बेटर यूज कर सकता हूं अगर मैं उनको पेड कोर्स में ज्यादा से ज्यादा क्लासेस दूं। तो इसीलिए आप समझो बात को, डिमांड करना छोड़ दो, क्योंकि इवेंचुअली होता एक ही चीज है, इवेंचुअली आप आना बंद कर देते हो, है ना। चलो बेटा लाइट लोड कंडीशन में आएगा। लाइट लोड कंडीशन में भी फेरेंटी इफेक्ट आने का क्या मतलब है कि ये जो आईसी है ये डोमिनेट कर जाएगा लोड करंट को, ठीक है, ये आईसी डोमिनेट कर जाएगा लोड करंट को। सर आपके कोर्स सब्जेक्ट्स को प्राइवेट मत करना, I won't guarantee that, maybe in future they might become private, लेकिन हाँ कोई भी कोर्स अगर प्राइवेट होगा तो एक करस्पॉन्डिंग कोर्स लाइव चल रहा होगा ताकि आप लोग लाइव देख पाओ। मेरा एक ही एम है फिलहाल में कि आप लोगों को कैसे भी करके लाइव लाना है। अब उसके लिए जो एक्सपेरिमेंट करना पड़े, जो हमें इनिशिएटिव लेने पड़े, भले वो अच्छे या बुरे, लेने तो पड़ेंगे। लाइव तो आएगी जनता, अब कैसे आएगी? कहते हैं ना जब घी सीधी उंगली से ना निकले तो टेढ़ी उंगली से निकालना चाहिए, तो वो करना पड़ेगा, क्या करें, तुम लोग मजबूर करते हो। चलो अब अगले पे आते हैं भाई, nominal T model. T model में हमने क्या किया था, Z को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया था, Z by two और Z by two. अब यहां पे अगर हम देखें तो A B C D parameter क्या आते हैं, one plus Y Z by two. फिर यहां Z दो पार्ट में डिवाइडेड है ना, तो Z के साथ आएगा ये, Y सिंपल आएगा। यहां पे भी बेटा ये जो A और D है वो बराबर आ रहे हैं, एक्चुअली A और D बराबर आ रहे हैं, तो सिमेट्रिकल है। AD माइनस BC आ रहा है वन, तो दिस इज रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल, ठीक है। अब ऐसा है, और दूसरी बात क्या है बेटा, ये जो A है ना ये वन से छोटा है, जिस कारण से V R zero is greater than V S, तो यहां पे हमें देखने मिलेगा फेरेंटी इफेक्ट। क्या देखने मिलेगा?
फेरेंटी इफेक्ट, ठीक है, फेरेंटी इफेक्ट देखने मिलेगा। अरे क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए कोई भी एई जेई की, की बुक उठा करके लगा लो यार क्वेश्चन, उसी लेवल के क्वेश्चन आएंगे। पॉलिटेक्निक लेक्चरर में कौन से लंबे चौड़े न्यूमेरिकल देंगे भाई। नेक्स्ट लगेगा एएमए सेशन, जब लगेगा तो बता देंगे, अभी इस हफ्ते तो नहीं होगा, दिवाली के बाद, ठीक है। चलो अब सवालों पे आ जाओ भाई। The nominal pi circuit of a transmission line is shown in the figure. Z दिया है, एक्स दिया है, कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस बताओ। चलो निकालो भाई इसकी कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस, फटाफट से कर दो भाई। कितना आएगा characteristic impedance? Come on everybody, जल्दी से बोलो भाई। देखो क्या होता है, नॉमिनल पाई सर्किट में यहां पे ना एडमिटेंस होती है y by two और y by two. तो एक्चुअली ये जो y by two है ना, ये वन बाय एक्स है, तो y जो होगा वो टू बाय एक्स होगा और कैपेसिटर के कारण एंगल होगा 90। अब ये जो कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस होती है, होती है root Z by Y, 100 angle 80 divided by two by thirty three hundred angle 90। देखो एंगल सब्ट्रैक्ट हो जाते हैं डिवीजन में, तो 80 माइनस 90 बनेगा माइनस टेन, 80 माइनस 90 बनेगा माइनस टेन, और माइनस टेन को रूट के बाहर लाओगे तो ये बनेगा माइनस फाइव, तो ये बन गया 406.2 एंगल माइनस फाइव डिग्री। और एक्चुअली ना यही होता है, ये जो कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस होती है ना, इसकी नेचर कैपेसिटिव होती है, यानी कि इसका एंगल नेगेटिव आता है, इसका एंगल नेगेटिव आता है, ठीक है। चलो अगला देखो भाई, the charging current of a 400 KV transmission line is more than 220 KV line of same length. बताइए, चार्जिंग करंट कह रहा है 400 केवी पे ज्यादा आएगा as compare to 220 KV line. True है या फॉल्स है?
Yes, it is true, क्योंकि जो लाइन चार्जिंग करंट होता है बेटा, what is it? Omega C P H V P H. तो I C is proportional to V P H. तो जितनी ज्यादा लाइन वोल्टेज होगी उतना ही ज्यादा आपका चार्जिंग करंट आएगा। चलो अगला देखो, आ 220 kV 20 kilometre long three phase transmission line, uh, has the following ABCD constant charging current per phase. बताओ भाई, चार्जिंग करंट पर फेज कितना आएगा? तुषार कह रहे हैं इलेवन बाय रूट थ्री, बाकी लोग बताइए भाई कितना आएगा चार्जिंग करंट पर फेज? ए, चलो देखें, देखो चार्जिंग करंट होता है सी वी आर जीरो या फिर C by A V S. अब देखो यार, ये जो 220 केवी है ना, ये क्या है? ये रेटेड वोल्टेज है। सर transmission line की जो रेटेड वोल्टेज होती है वो सेंडिंग एंड पे होती है, रिसीविंग पे? बेटा एक वायर की रेटेड वोल्टेज दोनों तरफ सेम ही होगी, अलग नहीं होगी। तो आइडियली तो ना मुझे इसे वीएस मानना चाहिए। आइडियली मुझे क्या मानना चाहिए? वीएस मानना चाहिए। और फिर ये कहना चाहिए नो लोड पे जो रिसीविंग एंड वोल्टेज आएगी वी आर जीरो, वो रेटेड से ज्यादा आएगी। इसीलिए तो खतरनाक है फेरेंटी इफेक्ट कि जो वोल्टेज आपको मिलती है वो रेटेड से ज्यादा मिल जाती है, that is why it is dangerous. तो हम लोग यहां पे क्या कहते हैं कि आईसी विल बी, देखो अगर इसको ए, आ, वीएस मानोगे ना तो सी कितना है भाई, पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फोर, वीएस हुआ two twenty by root three into ten की पावर थ्री बाय ए हुआ पॉइंट नाइन सिक्स, तो ये आ गया इलेवन बाय रूट थ्री। बट ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, इसीलिए मुझे क्या लगाना पड़ेगा, ए, यानी कि 220 को मानना पड़ेगा वी आर जीरो। क्या मानना पड़ेगा, वी आर जीरो। दूसरी बात बेटा, इस फॉर्मूले में जो भी वी एस होता है ना वो पर फेज रखा जाता है, और transmission line को, transmission line को माना जाता है स्टार कनेक्शन, इसलिए two twenty by root three.
Sir 220 kV is the receiving end voltage? नहीं बेटा, रिसीविंग एंड का रेटेड वोल्टेज है, लेकिन फेरेंटी इफेक्ट ये कहता है ना, नो लोड पे जो वोल्टेज मिलेगी वो ज्यादा होगी, इसीलिए तो फेरेंटी इफेक्ट अनडिजायरेबल है, क्योंकि ज्यादा वोल्टेज हमारे इंसुलेशन को डैमेज कर सकती है। That is why it is not at all desirable. अगर नो लोड पे रेटेड वोल्टेज मिल रही होती तो दिक्कत ही किस बात की थी। चलो अगला देखें भाई, consider the model shown in the figure of a transmission line with series capacitor at its midpoint. The maximum voltage on the line is at the location. बताइए भाई क्या आ रहा है? ए। और कोई बताओ भाई। राजीव कह रहे हैं पी थ्री। देखें, देखो एक अगर अप्रोक्सीमेट वोल्टेज ड्रॉप का फॉर्मूला लगाएँ, नहीं ये वाला यहां नहीं चल पाएगा एक्चुअली, आर जीरो है और फाइव भी जीरो है। चलो ऐसे देखते हैं, at UPF for a reactive transmission line voltage regulation is positive, that is voltage decreases in current direction. Reactive transmission line का मतलब क्या है? जिस transmission line में इंडक्टेंस हो। तो यार देखो, जब यूनिटी पावर फैक्टर होता है ना, तो जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो करता है उस डायरेक्शन में वोल्टेज गिरती है। ऐसा होता है यूनिटी पावर फैक्टर और लैगिंग पावर फैक्टर पे। यूनिटी और लैगिंग दोनों में यह देखा जाता है कि जैसे जैसे करंट आगे की तरफ बहता है वैसे वैसे वोल्टेज में ड्रॉप आता है। अब जैसे यहां पे देखो, करंट ऐसे बह रहा है तो VP2 will be less than VP1, ठीक है। लेकिन अब देखो यहां पे J point one और minus J point one five है एक्चुअली, ये, ये वन फाइव होना चाहिए। अब VP3 जो है वो ना P1 से बड़ा आएगा। क्यों आएगा सर? क्योंकि X इक्विवेलेंट यहां पे आ रहा है point one minus point one five, that is minus point zero five, तो नेगेटिव आ गया ना। तो जहां वोल्टेज में ड्रॉप आना चाहिए था, माइनस आने के कारण वोल्टेज बढ़ गई। अब VP4 ये फिर से P1 से छोटा ही आएगा, क्यों? क्योंकि यहां X इक्विवेलेंट इज फिर से पॉजिटिव है, समझे, ये फिर से पॉजिटिव है, तो वोल्टेज कम हो जाएगी, ठीक है। हाँ, अगर ये पॉइंट वन ही होता तो पॉइंट वन पॉइंट वन कट जाते, पी थ्री और पी वन पे वोल्टेज बराबर आता, तो यहाँ एक्चुअली आंसर इज पी थ्री। तो याद रहे बेटा, लैगिंग पावर फैक्टर और यूनिटी पावर फैक्टर पे जैसे जैसे करंट की डायरेक्शन में आगे बढ़ते जाते हो वैसे वैसे वोल्टेज आपका रिड्यूस होते जाता है। अगला देखो भाई, the ABCD parameter of a three phase overhead transmission line are given. At no load, a shunt inductive reactor is connected at receiving end to limit the receiving end voltage to equal to sending end voltage. The ohmic value of the reactor is. तो बेटा बेसिकली ये क्या कह रहा है, नो लोड पे रिसीविंग एंड का वोल्टेज सेंडिंग के बराबर करना है। इस बात का इतना सा मतलब है कि फेरेंटी इफेक्ट कैंसिल करना है। आपको ये बताना है फेरेंटी इफेक्ट कैंसिल करने के लिए कितने रिएक्टर की जरूरत पड़ेगी। शंट में एक इंडक्टर जुड़ता है फेरेंटी इफेक्ट काटने के लिए, वो इंडक्टर कितना होगा। तो आप क्या कहते हो, shunt reactor to compensate Ferranti effect X equal to mod B by, तो that is 200 by 1 minus point nine, two thousand ohm. ये फॉर्मूला बेटा आपको याद रहना चाहिए कि फेरेंटी इफेक्ट काटने के लिए कितने रिएक्टर की जरूरत पड़ती है। अगला देखो भाई, the generalise circuit constant of a three phase 220 KV rated voltage medium length line is given. Okay, load दे रखा है, आपसे सेंडिंग एंड वोल्टेज पूछ रहा है। बेटा प्लेलिस्ट तो इसका बना हुआ है Raftaar Series का, ऋतिक तुम लोग इतना बड़ा नाम काहे रखते हो बेटा यूट्यूब पे? भवर संतोष अप्पा साहेब बीई डिवीजन ए 516। ये क्या कॉलेज वाले मैंडेटरी कर देते हैं क्या रोल नंबर डालना है यूट्यूब पे भी?
क्या आ रहा है? सी। देखें, देखो बेटा सबसे पहले क्या निकाल लो ना, आई आर निकाल लो, 50 मेगावाट। मैंने बताया था लाइन और फेज करंट सेम रहते हैं क्योंकि transmission line is treated as star connection, power factor 0.9, ठीक है, 145.795। अब बेटा यहां पे इक्वेशन क्या लगती है ना, V S equal to A V R, A V R है 0.936 एंगल 0.98। लेकिन ये जो A B C D parameter वाली इक्वेशन है इसमें एक बात बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा कि पर फेज चलती हैं values. B I R 142 angle 76.4, ठीक है, I R 1, इसको किलो में कर लो क्योंकि वोल्टेज किलो में है और ये लैग कर रहा है ना, तो इसका एंगल माइनस 25.84। वोल्टेज का एंगल जीरो ले रहे हो तो करंट का लैगिंग इतना आएगा 133.246 एंगल 7.77। लेकिन बेटा ये जो आई ना, ये पर फेज आई, अगर आप लाइन टू लाइन निकालोगे तो ये आएगी 230.78। आपको इसे रूट थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो आंसर विल बी सी। बहुत ही बढ़िया भाई, तीन बच्चों ने सी आंसर निकाला। अगला देखो, the ABCD constant of a 220 kV line are given. If the sending end voltage for a given load delivered at nominal voltage is 240 kV, what is the percentage regulation? यहां पे नॉमिनल वोल्टेज का क्या मतलब होता है बेटा? रेटेड वोल्टेज। तो ये कह रहा है अगर लोड रेटेड वोल्टेज पे डिलीवर किया जा रहा है तब सेंडिंग एंड का वोल्टेज 240 केवी है, तो परसेंटेज रेगुलेशन क्या होगा?
बेटा क्या जानना चाहते हो बताओ पॉलिटेक्निक लेक्चरर के बारे में? जैसे अदर एई एग्जाम्स की तैयारी करते हो वैसे ही तैयारी करो, थ्योरी क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा बनाओ, ठीक है। अब तो तुम लोग यार सारे सब्जेक्ट इतने सारे एग्जाम्स के लिए तैयार कर चुके हो, कुछ अलग बचा थोड़ी है, कुछ नया, इसी को अच्छा करो। बताओ भाई क्या आएगा आंसर? सी। तो देखो वोल्टेज रेगुलेशन कैसे निकालते हैं, mod V S by A minus mod V R by mod V R into hundred percent. तो 240 सेंडिंग एंड का वोल्टेज ये बोला है ना, ये बोला है लोड जब, अ, रेटेड वोल्टेज पे डिलीवर हो रहा है, यानी लोड जब 220 पे डिलीवर हो रहा है तब सेंडिंग एंड का वोल्टेज 240 है, तो ये आ जाएगा 16%, ठीक है, दैट इज सी। ठीक है भाई, तो ये बेसिक, अ, कंसेप्ट्स हैं बेटा जो कि आपको पता होने चाहिए। और विनोद मेरे भाई अगर एक बार पावर सिस्टम की लेक्चर सीरीज देखोगे तो और ज्यादा मजा आएगा। मशीन और पावर इलेक्ट्रॉनिक्स तो देख चुके हो, पावर सिस्टम भी देखो एक बार, ठीक है। और देखो जिन बच्चों को पूरा कंप्लीट सिलेबस मेरे साथ रिवाइज करना है तो मेरा क्रैश कोर्स 25 अक्टूबर से स्टार्ट हो गया बेटा। इसमें 10 के 10 सब्जेक्ट मैं आप लोगों को रिवाइज कराने वाला हूं। आप देख सकते हो मैथ्स एफटी के अलावा सारा रिवीजन मैं कराने वाला हूं। तो मेरे साथ लाइव जुड़े इस कोर्स में, जल्दी से जल्दी Unacademy ज्वाइन करें, क्योंकि अभी बेटा 4+1 मंथ का ऑफर भी चल रहा है, 12+4 मंथ का भी चल रहा है, इसे मिस मत करो। और यहाँ पे देखो शंकर सर ने कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स स्टार्ट कर दिया है डिजिटल का, तो जिन बच्चों का 22 के लिए डिजिटल बाकी है वो भी कर सकते हैं और 23 वाले भी डिजिटल से अपनी जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। सिद्धार्थ सर ने सुबह सुबह सिग्नल का रिवीजन कराना स्टार्ट कर दिया है बेटा, तो सिद्धार्थ सर के साथ आप सिग्नल रिवाइज करो, अपनी तैयारी को नेक्स्ट लेवल लेके जाओ। He is EC A I R 1, आप समझ सकते हो। अदर देन दिस बेटा आपको जैसा मैंने बताया अभी, अ, 22 वाले बच्चों के लिए 4 मंथ्स पे 1 मंथ एक्स्ट्रा मिल रहा है ताकि आपकी तैयारी मार्च तक चले। और यहां पे आप 28% की सेविंग करोगे, 28% की आप सेविंग कर सकते हैं। अदर देन दिस बेटा अगर 2 इयर्स की तैयारी कर रहे हो 23 की, तो यहां पे आपको 12 मंथ पे 4 मंथ एक्स्ट्रा मिल रहा है। तो यहां से अगर आप अभी भी ज्वाइन करते हो ना तो आप 2023 की तैयारी कर सकते हो। तो रैदर देन अगले साल तक का वेट करोगे फिर 1 ईयर का लेंगे, इससे बढ़िया अभी 1 ईयर का लो, 23 तक उसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा। और क्या फायदा है बेटा प्लस पे वहां लाइव क्लासेस मिलती हैं, कॉम्प्रिहेंसिव और क्रैश दोनों, रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी होते हैं। मेरी सभी क्लासेस में आपको घर के लिए होमवर्क मिलेगा डेली, हर संडे आपका टेस्ट होगा, हर डाउट का आपको वीडियो सोल्यूशन दिया जाएगा, gate, ESE, PSU सबकी तैयारी होगी।
और आगे जाना है गो विद आइकॉनिक, वहां प्लस के सारे बेनिफिट्स के साथ मिलेगा पर्सनल कोच। ये पूरा ना आपका स्टडी प्लान बनवाएगा, रूटीन बनवाएगा, टाइम टेबल बनवाएगा, टाइम टू टाइम चेंज भी करवाएगा। और टीचर्स आपको मोटिवेट करेंगे in the study booster session. आपके टेस्ट में section by section, subject by subject analysis मिलेगा। डेडिकेटेड डाउट इंस्ट्रक्टर होंगे जो कि आपके सभी डाउट्स आंसर करेंगे। स्टडी मटेरियल, बस आपको क्या करना है ना बेटा, यहां पे एक कोड लगा देना है पेमेंट के टाइम पे Ankit ESE, जिससे ना सिर्फ इमीडिएट डिस्काउंट मिलेगा बल्कि you will come under my personal guidance. Other than this बेटा मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि अभी आप 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन लें, अगर 23 देना चाहते हो, 4 महीने एक्स्ट्रा मिलेंगे। कोड आप जानते हो मेरे बच्चे, दैट इज Ankit ESE। और आइकॉनिक भी ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन करो, आइकॉनिक के प्राइजेस बढ़ जाएंगे बेटा। आ, कब से? बस फर्स्ट ऑफ नवंबर से, आज ट्वेंटी नाइन्थ है तो 2 दिन आपके पास बचे हैं, फिर ये प्राइजेस इंक्रीज होने वाले हैं। तो प्राइजेस बढ़ने वाले हैं, इसीलिए मेरे बच्चे जल्दी से जल्दी ज्वाइन करो। 12 महीने के प्राइस में देखो 6000 का इंक्रीमेंट आ रहा है, 18 महीने में 8000 का और 2 साल के सब्सक्रिप्शन में 9000 का, इसीलिए जल्दी ज्वाइन करो, ठीक है। जनरल स्टडीज का कोर्स तमन्ना ऑलरेडी चल रहा है प्लस पे बेटा। और बेटा इस संडे होने वाला है आपके लिए कॉम्बैट। कॉम्बैट में एनरोल कीजिए using the code Ankit ESE। यहां अच्छा परफॉर्म करके आपको स्कॉलरशिप भी मिलेगी और साथ-साथ बेटा आपका कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होगा कि आप एकदम नेक्स्ट लेवल पे जाके मचा सकते हो। और ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है, मुझे फॉलो कर लेना, यहां मुझे मैसेज कर सकते हो। And this is my Telegram channel जहां हम कराते हैं डेली क्विजेस, इनका हिस्सा बनिए और यहां से अपनी तैयारी को जज कीजिए। So thank you everyone, like share subscribe करें और कमेंट करें वीडियो कैसा लगा। अब मिलेंगे सवा सात बजे स्पेशल क्लास में। स्पेशल क्लास में मैं पावर सिस्टम के क्वेश्चन कराऊंगा, तो आ जाना, एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होंगे, पोलिंग के साथ करेंगे, मचाएंगे। Let's Crac it.